अगर मिल के चला जाए तो तूफानों को भी शिकस्त की जा सकती है। नमस्कार दोस्तों, Readers Books Hub में आपका फिर से स्वागत है और हम चर्चा कर रहे हैं रॉबर्ट टी कियोसाकी की book Rich Dad Poor Dad की। रॉबर्ट टी कियोसाकी अपने बचपन का एक किस्सा सुनाते हैं। कहते हैं कि मुझे याद है हमें स्कूल में रॉबिन हुड के सुखी गिरोह की कहानी बताई गई थी। मेरे स्कूल टीचर का मानना था कि ये केविन कॉस्टनर की तरह एक रोमांटिक कहानियाँ हैं जो अमीरों को लूटता था और गरीबों में बांट देता था। तो मेरे रिच डैड की नज़र में रॉबिन हुड हीरो नहीं था, वो उसे बदमाश मानते थे। रॉबिन हुड को गुजरे हुए तो बहुत समय गुजर चुका है, परंतु उसके जो मानने वाले हैं, जो उनके फैंस हैं, वो आज भी जिंदा हैं। न जाने कितनी बार मैंने लोगों को ये कहते हुए सुना है कि अमीरों को और ज़्यादा टैक्स देना चाहिए और उसे गरीबों में बांट देना चाहिए। रॉबिन हुड का ये जो थॉट था, अमीरों से लेकर गरीबों में बांट दिया गया। गरीब और मिडिल क्लास लोगों के लिए ये सबसे ज़्यादा दुख का कारण है। इसी रॉबिन हुड आदर्श के कारण मिडिल क्लास पर टैक्स का इतना भारी बोझ लदा हुआ है। और सच्चाई ये है कि अमीरों पर टैक्स लगता ही नहीं है। गरीबों के भलाई के लिए जो पैसा लगता है वो मिडिल क्लास से आता है, खासकर पढ़े लिखे और ऊंचे आमदनी वाले मिडिल क्लास से। और टैक्स के बारे में अगर हम पूरी तरह से समझना चाहें तो हमें थोड़ा सा इतिहास में जाना पड़ेगा, हिस्ट्री में जाना पड़ेगा। रॉबर्ट टी कियोसाकी बताते हैं कि उनके रिच डैड ने बताया था कि इंग्लैंड और अमेरिका में पहले कोई टैक्स नहीं लगते थे। कभी कभार जो वार्स होती थी, युद्ध होते थे, उनका खर्च जुटाने के लिए टैक्स जरूर लगाए जाते थे, जिसके लिए किंग या फिर सिर्फ प्रेसिडेंट कह भर देते थे और हर आदमी उसकी बात मानकर अपना सहयोग अपनी इच्छा से दे देता था। बाद में सन 1874 में इंग्लैंड ने टैक्स को अपने सिटीजन पर लागू कर दिया और 1913 में कॉन्स्टिट्यूशन के 16वें संशोधन के बाद अमेरिका में भी जो इनकम टैक्स है वो लागू हो गया। एक समय था जब अमेरिकी लोग टैक्स विरोधी हुआ करते थे, पर धीरे धीरे लगभग 50 सालों के बाद लोगों ने वो एक्सेप्ट कर लिया। इसमें एक और बात थी, शुरुआत में ये जितने भी टैक्स हैं ये अमीरों पर लगाए गए थे। वो तो रिच डैडी चाहते थे कि माइक और वो इस बात को ना भूलें और उन्होंने ये बात साफ कर दी थी कि टैक्स का जो थॉट है वो लोकप्रिय बना इसीलिए कि लोगों को लगता था कि कैसे अमीरों को सज़ा दी जाती है।
और मिडिल क्लास और गरीब को मदद मिलती है। पर वक्त ने इस बात को पलट दिया और आज गरीब भी टैक्स का मारा हुआ है और मिडिल क्लास भी, या यूँ कहें कि सबसे ज़्यादा जो टैक्स का मारा हुआ है वो है middle class. Robert T Kiyosaki आगे कहना जारी रखते हैं, एक बार फिर सरकार को टैक्स मिल गया तो उन्हें उसके फ़ायदे नज़र आ गए और उनकी भूख बढ़ गई। रिच डैडी ने रॉबर्ट टी कियोसाकी को आगे समझाते हुए कहा कि अमीरों के वक्त के साथ साथ कॉरपोरेशन की ताकत को समझा। एकजुट होकर उन्होंने इस टैक्स को पलट दिया और सारा बोझ उन लोगों पर डाल दिया जिन लोगों ने कभी इनके सपोर्ट में वोट दिया था, यानी कि गरीब और मिडिल क्लास लोग। और इसके पीछे की सबसे बड़ी वजह अमीरों का पैसा नहीं था, उनकी समझ थी, उनकी जानकारी थी, उनकी अवेयरनेस थी। उन्होंने अपने पैसे को बचाने के लिए संविधान को समझा, रूल्स को समझा और फिर उनमें कमियां निकाली और फिर किस तरह से उनसे बचा, ये सब देख परख के कॉरपोरेशन का सहारा लिया और वो फिर उसमें सफल भी हुए। अमीरों और गरीबों के बीच लड़ाई सदियों से चलती आ रही है। अमीरों से वसूलों का जो नारा लगाने वाली भीड़ थी वो हमेशा अमीरों के खिलाफ रही और ऐसी लड़ाइयाँ तब छिड़ती हैं जब किसी एक विशेष वर्ग का ध्यान में रखकर कानून बनते हैं। और ये लड़ाई कब खत्म होगी ये कहा नहीं जा सकता। समस्या ये है कि जो लोग हारते हैं उनमें समझ की कमी है और वो ये मानते नहीं। हारने वाले लोग वो हैं जो हर सुबह उठकर तैयार होते हैं और अपनी नौकरी में कड़ी मेहनत करते हैं और उस पर टैक्स भी देते हैं। अगर वो ये समझ पाते कि अमीर लोग किस तरह से पैसों का खेल खेलते हैं तो वो भी इस खेल को उसी तरह से खेल सकते थे। फिर वो भी गरीबी से आज़ाद हो सकते थे, पैसों के मालिक हो सकते थे और अमीर बन सकते थे। रिच डैड कहते हैं कि इसीलिए मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि जब कोई अपने बच्चों को ये सलाह देता है कि खूब पढ़ो और नौकरी करो। जिस कर्मचारी में पैसे की समझ नहीं है वो बच नहीं सकता। समाज उसके पैसे को हड़प लेगा और उसे गरीबी की ओर धकेल देगा। कहते हैं ना कि उस देने वाले ने तो कोई कमी नहीं की, अब किसको क्या मिला ये मुकद्दर की बात है। और ये जो मुकद्दर है ये हम अपनी सोच से, अपनी नॉलेज से, अपनी अवेयरनेस से बदल सकते हैं। अमीरी और गरीबी में सिर्फ सोच का और समझ का फासला है। तो इसी के साथ समरी यहीं समाप्त होती है। मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद।